और दो जी अच्छा अजिए घ्रैडी यह वीडियो बनानी यह एक शौग तैंक कीता है ना किटा आपनी जगा पर लेकिन गें दिरुटे जरी नाजरेन सुगर में अपनी जगा पर लेकिन यह हैं गोगाब बाइजी लास्ट वीडियो में आपको मतलब थोड़ा सा तारफ शाड़ सा करवाया था यह जिसरा आप पुझाबी में कहते हैं लंगोटी यह मेरे आप लंगोटिया समय ले यह दोस्ते जब मैं पीडों का शौक करता रहूं तो यह मेरे साथ थे अटैज थे गोगा जी अपना तारफ ऐसे तुसी आप जुबानी क परेंदे विडियो बनांदा मकसदे के चलो को बेलिया रूना को जोनुदी बेलिया जैको परानी गल लाब जबे किसे परेंदे जेडा कुछी तरीखी हो कि अच्छा होके तो आड़ा को बदेया हुए या कुई ऐसा क्योंकि नाजरीन ना गोगा भाई महावथी कार देशन मतलब जो पीड में खड़े होके परेंदों का शौक करते हैं यह वह इनकी फील्ड थी तो तुसी महावथी कार दे रहे हुए आपने पिडा दे वेच गया केड़ा परेंदभा ना आड़ा को अच्छा से प्रेंदर माशाला वाल्या फाल नहीं जाँ लिए नियुक्त टिक वेंड़ान ना पांच बेसे आपने लिए उसमर्गयान दोसाड़े लाचने खेंपनों हो ते जोसी दोसी लिए देग्या जोस वह दुरूल्टा झादी के शिक लि पेड़ से गेड़ा जेए कुकड तोर चाहिए यंदे उस तुबार साड़े कुकड सिद्ध होगे छुटी मारी कुकड काला तुझी भड़के पैर मारे कुकड तो सेर्दी खड़ी एकसा जेए क्रेक नहीं हो यंदी उस दर्मानों कुकड पेड़ वे जीबा कीता है ओ मुर् मेरे तो लावा कुदस होना है ते बेलियां कहना है के नदीम शादी तरीफा करी जा रहे हैं वीडियो भी यह से मकसा से नहीं है केसा चे इमान नहीं अलागी शोगत इमान गरा नहीं आना चाहिए असा शुरू तो रड़ाई बाइंदीम को लागे ने तो उस आड़क हों अच्छा ठीक अच्छा और वाकिया शाद पेड़े वेज़ की हो यह जिदन आशी खानपूर गए हैं और तुसी किया कि आजावा कुकड बड़ा चंगा थे इंदी तो पैसे लाने ने तो पैसे लाने ने तो इस तो माच्छा जाह चाहब लेड़ा लेड़ा था एक तर फ छोगर भी फोट हो गया एक पासे राजा जमशेय सी जी मैं पैसे लारे हैं लाखे तो नहीं तुसी दा रहें सी सावे तो माफ दी मैं खोड कर रहा है न तक रहा है कि अच्छा वीड़ा है इस तो फोड़ा जाना कीड़ा है ए माड़ा चंगा ठरक कर लें देने जार दो द पाइजी आया है यह वीडियो बेचर काड और यह ओके नहीं हो यह सरफ चार मिंड़ी वीडियो हो दी दस मेंड़ी जार में गाल सोना है तुसी एक हो मैं के बेलिया नों हिस्ती सारी सुनाई है मैं गंजु बीड दी आठ पार्ट बनाए ने गाल सुना है तो बरीकिरा जि ने मसरा ने देखी उन्ट अन्यू एक मुर्गा यदा सालया निपने धीमर राको शीक्रा मुर्ग लागे निजरा खड़ी तक्तित अमुर्ग जहरत बाशी जार चीटा ही जोड़ किता ही मच्छी अला सी तनंपुरीं यू रंस तनंपुरीं उन जोड़ किता दाशी तरप्रेलब सकता इना फाइनल आठ तुte नोगें अन्थ में भिफिन में तो ऑर फ खर फाइनल आठ तुनों देती है फ्रया कर दोगाइत कि पर दो एड़ा मुर्क कॉर एस चыт compression तहों प्ल्ग कुछिश की दिंथ प्रचाइब सब्सक्राइब उच्छाइब जड़े ने पाइंस फिर नहीं सब्सक्राइब यह गए जविद कुछा वधी तक पर श्राइब निए जए गया गए मतलब ऐसे तो तरह चाहिए वले प्रफेले अगली गश्राइब नें उसक्राइब आगे थे वापसी ये उस दिन की वीडियो है कि जब हम उस्ताद वशीर साब के पास गये थे तो गोगा भई यही पर रहते हैं जी मेरे क्रीब इनके साथ गवसर चलती रहेगी आज वाली वीडियो में पूसिश करता हूँ आपको प्रिंस के चूर्जे आपको कहे थे तो प् कि गोगा भई यह इन्शालला अब आते जाते रहेंगे और इनके साथ गवशक होती रहेगी तो शौक की पुरानी को याद दे हैं वो ताजा करती रहेंगे थोड़ा इनको वो थोड़ी जिजग थी वाने वाले टाइम में इन्शालला दूरो जाएगी था जी इन्शालला हो तो आनो माद करना हो एक मुर्गे दिगा लो और इसी मिता बचन दे वह इन्शालला भाई तो शौक करवाने रहें तो नमसारी तो शौक करवाता हूं जी दोस्तों सबसे पहले आगा जी चूजा नंबर एक ठीक है जी यह बच्चा चीना बना है मतलब कमर थोड़ी सी ल पिला हो गया था तो मैंने गवर नहीं किया आज बाहिर निकाला तो आईडिया होए घी नली आपको दिखाता हूं इन चूजों में से सबसे बहतरीन नली कलर इसका सिरफ फ्रंट है जो है ना वह पीला रहा है बाकी जो है साईड़ें हलकी यलकी आ रही है जी बलके हलकी न परिसनली बना रहा है गैरी खाली बना रहा है और यही वज़ा है कि प्रिंस के चूजों के मतलब जो यह कलाच्चा है ना जी मैं थोड़ा सा हिरान हूँ जी के मुझे उमीद दी थी कि इतने मेरी बच्चे बनाएगा अलहमदुलिल्ला उसने बड़े बेहतरीन किसम के करें यह दूसरा पॉइंट है कि जबरदस इसकी कमर की लेंथ है यह देखे कमर थोड़ी सी ना लाखी कार रहा है बाड़ी शेप आपको दिखाता हूं थोड़ी जा पोजिशन सैट करता है यह आप देखें जी बाड़ी शेप बच्चे की बड़ी खुब सूरत है इसके ब मतलब इसकी तुकोने साइडों से उठ रही है जिस तरह प्रिंस की नली है प्रिंस की नली थोड़ी सी काली ज्याद है इसकी काली पीली मतलब थोड़ी सी गहरे गलर में है साइडों वरे तुकोने आप चेक करें पंजे का स्टाइल देखें पंजे का स्टाइल बड़ा बच्चे को थोड़ा सा शावर किया था हिक तो मक्यां भी तंग कर रही है दूसरा चूज़े का दिल कर रहा है जी दूप सेंकने को नली यह आप चेक करें यहां पर आपको थोड़ा सा बेतर आइडिया होगा यह च्छाओं वाली साइड पर आगया बच्चे असल में दूब वाली साइड पर थोड़ी सी गर्मी फील करते हैं जी तो मैंने का चलें इसको इस जगा पर लाके आपको शौकर वातों एक साइड पर करके उमीद है इन्शालला आने वाले टाइम में जो पठ्थे बान रहे हैं बहुत ज़्यादा मजबूत बड़े शेकल शेफ वाले प्लस एक्स्ट्रा चोरस नली वाले बनने की उमीद है या माशालला देखें हड़ियां इनकी जबरदस्तों की ठीक है जी इसके बाद आपको दिखाता हूँ जी चूजा नंबर तीन ये बच्छा मुश्का बन रहा है जी और बहुत ज्यादा मजबूत छेरा इसका दर्म्यान नहां मतलब बहुत ज्यादा लंबा नहीं लेकिन ये मजबूती में का Colin मूश्का जारा दूसरे चूजों के, यहां रोशनी में आप चेक करें, आपको बेतर आइडिया होगा, मैं रोशनी में और चाहों दोने तरफ करके आपको नली की लुक दिखाता हूं, वो इसलिए को कि बाद उकाद रिजल्ट दूब में अच्छा नहीं आता और बाद उकाद चाहों में, तो इसलिए मैंने का, दोनों जगा पे आपको शौक करवाद हूं, बच्चे की आप स्टैनिंग पॉजीशन चेक करें, एक तो यह रांका बिलकुल मुश्का बन रहा है, मतलब इसमें चीने पार नहीं आ रहे हैं, यह बिलकुल मुश्का है, कमर भी इसकी लाकी नहीं बन आप चेक करें माशाला, हडियों में, मजबूती में, मतलब जिस तरह कोई गंड जोड़ वाले अच्छे परिंदे बनते हैं ना जी, सेम उसी पॉजीशन में आ रहे हैं, वैसे भी यह 75 परसंट जो है, यह उस्ताद बशीर वाली लाइन में, 25 इसमें उस्ताद रमजान वा पा रहा है, मतलब इसकी जो माँ है, ठीक है, वो तीन लख्या की बैन थी, 50 परसंट वो बशीर वाली, 50 जो रमजान वाली, बच्चे की आप नलगें चेक करें, मक्यां इस मुसमें काफी तंग करते हैं, जी आपको चूजा दिखाता हूं, नेक्स जी चूजा नंबर चार, सबसे ज्यादा मियारी जो जिसकी फेस कौाल्टी है न जी, वो ये चोथे नंबर वाला चूजा है, और शायद दूसरे सारे बच्चों से ज्यादा ये बच्चा मजबूत है, वैसे एक से एक बढ़के मजबूत है, कोई भी बच्चा नमें नरम नहीं है, गर्दन के बंद जाते हैं जी, परिंदे फिर अपना मियार बनाते हैं, अभी इनकी एज मेरे ख्याल से कुछ चार माँ के रौन बोट है, चार सवा चार माँ के करीब इनकी एज है, बच्चे का नीचे छोड़के आपको शौक करवाता हूं जी, कमर के लैंट इसकी भी काफी ज्यादा है, ये चल पिर नहीं रहा था, तो दूसरा चूजा इसके साथ चोड़ना पड़ा है, वो बैक साइड वाला बच्चा है, जो लास्ट आपको दिखाया है, जी, ये खुड़े के अंदर आगे हैं चूजे, इसकी भी बाड़ी शेप माशाला खुब सूरत है, मेरे ख्याल से सार बाई बने हैं और एक फीमेल बनी है, टोटल ये पांच बच्चे हैं, जी दोस्तों चूजों का आपको शौक करवादी है, प्रिंस मुर्गे के चूजे, प्रिंस ने अलहमदुल्ला रजर्ट जो है ना, वो मेरे क्याल के मताबिक बड़ा बेख्रेंज दिया, प्रिंस में